दोस्तों irctc की बात तो यहाँ पे मैनेजमेंट में एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। तो क्या है वो खबर, उसको अच्छे से समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इसके अलावा irctc को लेकर नए टारगेट निकल के आ रहे हैं। पिछले कुछ समय से अगर आप देखें तो irctc में अब एक्टिविटीज़ बढ़ने लगी है, लोगों का रुझान पॉजिटिव हुआ है और जो गिरावट का माहौल था काफ़ी समय से उसमें अब तेज़ी की संभावना बनने लगी है। तो क्या इस समय irctc में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? क्योंकि बजट के समय जो रैली बनी थी रेलवे के शेयर में, उसमें सहयोग नहीं था irctc का। क्या अब ये पूर्ति पूरा करेगा, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ rvnl की बात करें, यहाँ पे भी कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। rvnl जो एक नवरत्न कंपनी बन चुकी है और ये बहुत ही फंडामेंटली मजबूत है। आने वाले समय जिस किस तरह से इनका बिजनेस है वो वाकई में इसको एक बड़ा मल्टीबैगर बना सकता है। इन सारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ अगर हम irfc की बात करें तो यहाँ पर भी लेटेस्ट टारगेट निकल के आ रहे हैं। काफ़ी दिनों के बाद फिर से पॉजिटिव संभावना बनने लगी है और स्टॉक ने अभी दौड़ नहीं लगाई उतनी जितनी अभी इसकी अपेक्षा कर सकते हैं। तो क्या आने वाले समय वो उसी तरह से दौड़ेगा जैसा पिछले दिनों दौड़ा है। एक और कंपनी को डिस्कस करने वाले जो बहुत ही शानदार बोनस दे रही है और साल में दो बार इसने बोनस दे दिया है, लगातार बोनस देने वाली कंपनी है, छोटा पेनी स्टॉक है, क्या दाव लगाना चाहिए, इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले irctc की बात करें, क्लोजिंग 748 पर हुई, जहाँ पे 1.24% की गिरावट देखने को मिली। स्टॉक थोड़ा सा दबाव में दिखाई दे रहा है। वैसे पिछले एक महीने में इसने लगभग 11% की शानदार तेजी बताई है। 672 से स्टॉक 750 के आसपास पहुंचा है। तो यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, irctc के ग्रुप जनरल मैनेजर यानी जीजीएम नॉर्थ जोन अब ये एम्स के अंदर जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हो कि एम्स के अंदर इनको एडिशनल डायरेक्टर की पोस्ट पे अपॉइंट किया गया है। तो ऐसे में अब यहाँ पे irctc की तरफ से इनको रिलीव कर दिया गया है और उनकी जगह पे जो कार्यभार है अब वो आप समझ यहाँ पे अजित सिन्हा संभालेंगे। यह एडिशनल पोस्ट जीजीएमएम की उनको दी गई है, जो इस समय सीआरएम है लखनऊ। तो आप देख सकते हो कि irctc के अंदर से एक अनुभवी व्यक्ति को फिर से इसमें मौका दिया गया है, क्योंकि उनके पास 17 साल का अनुभव है। रेलवे के अंदर उन्होंने सेवाएं दी है, 2006 से वो अपनी सेवाएं दे रहे। तो अब आप देख सकते हो कि जैसे कि करण सिंह को यहाँ पे एम्स के अंदर एक बड़ी पोस्ट मिली है, तो उस हिसाब से उन्होंने irctc से अपनी वहाँ पे ज्वाइनिंग की और इस वजह से जो पोस्ट खाली थी वहाँ पे अब इस पोस्ट पे अजित सिन्हा होंगे, वो संभालेंगे इसके कारोबार को।
अब irctc को लेकर रेलिगेयर ब्रोकिंग की तरफ से जो टेक्निकल एनालिस्ट है अजीत मिश्रा, उनका कहना है कि आने वाले दो से तीन महीनों में irctc का स्टॉक 850 के लेवल को टच कर सकता है। और इस समय अगर आप देखें 710 से 725 की रेंज में आप इसमें खरीदारी शुरू कर सकते हैं। इसमें आपको 660 का स्टॉप लॉस लगाना है और फिर 660 के स्टॉप लॉस के साथ अगर आप बने रहेंगे तो 850 का टारगेट देखने को मिल सकता है। तो देख सकते हो कि पिछले दो साल में काफ़ी इसमें करेक्शन आ चुका है। एक फिर से नई तेजी के लिए स्टॉक तैयार हो चुका है, क्योंकि फंडामेंटली कंपनी बहुत मजबूत है, डेफिनेटली इसकी प्राइस बढ़ सकती है। आप इसके रिवेन्यू को देख सकते हो लगातार बढ़ रहा है। सितंबर 2022 में जहाँ पे 832 करोड़ के आसपास था, जो सितंबर 2023 में बढ़ के 1042 करोड़ तक पहुँच गया। ऐसे ही प्रॉफिट में भी बढ़ोतरी हुई है। सितंबर 2022 में जहाँ पे 226 करोड़ के आसपास प्रॉफिट था, वो सितंबर 2023 में बढ़ के 295 करोड़ तक पहुँच गया और नेटवर्थ भी बढ़ रहा है। 2019 में जहाँ पे 1071 करोड़ का नेटवर्थ था, वो 2023 में बढ़ के 2478 करोड़ तक पहुँच गया। अब देख सकते हो कि बिजनेस बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है और मोनोपोली बिजनेस है। कंपनी रेलवे नीर का बिजनेस करती है, कंपनी कैटरिंग का बिजनेस करती है रेलवे के अंदर। इसके अलावा कंपनी का ऑनलाइन टिकट बुकिंग का बिजनेस है और बहुत सारे रेलवे टूर ऑर्गेनाइज करती है अलग-अलग एरियाज़ के लिए, अलग-अलग फंक्शन फेस्टिवल्स के लिए, और होटल बुकिंग से लेके दूसरे फॉरेन टूर भी कंपनी ऑर्गेनाइज करती है, जिससे इनका बिजनेस लगातार बढ़ रहा है। और ये शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी दिख रहा है। फिलहाल सरकार की होल्डिंग यहाँ पे 62.40 है। एफ आई की बात करूँ, उन्होंने निवेश को बढ़ा दिया है। Six point nine nine percent holding थी जून में, जो सितंबर में seven point one one percent हो चुकी है। डी आई का भी निवेश बढ़ा है, nine point nine two percent की होल्डिंग थी जून में, जो ten point five three percent हो गई है। तो जो होल्डिंग घटी है वो है जनरल पब्लिक की, twenty point six eight percent की होल्डिंग थी जून में, इस समय nineteen point nine seven percent के आसपास आ गई है। तो बिल्कुल ये मौका अच्छा है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए, irctc में आपको निवेश कर लेना चाहिए। अब चलते हैं हम irfc की तरफ। 76.50 पर क्लोजिंग थी, जहाँ पे 0.59% की तेजी देखने को मिली। वैसे देख सकते हो कि पिछले साल भर में स्टॉक ने ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। 21 अक्टूबर को ये 21 के आसपास स्टॉक था। अब आप देख सकते हो कि 12-13 महीने में जो स्टॉक है 21 का वो 92 तक जाके आया है। एक ज़बरदस्त रिटर्न, यानी कह सकते हैं कि 4 गुना स्टॉक दौड़ा है और ऊपर के लेवल से अब इसमें करेक्शन भी आ चुका है, फिर से एक नई तेजी के लिए तैयार हो रहा है। वैसे पिछले 6 महीने में स्टॉक 33 के आसपास था, उस हिसाब से इसने 131% का बम्पर रिटर्न दिया है, लोगों को मालामाल कर दिया है। अब यहाँ भी देख सकते हो कि मार्केट एक्सपर्ट काफ़ी ज़्यादा बुलिश है इस समय irfc को लेकर, और दूसरा है रूपा एंड कंपनी। तो सेठी फिनमार्ट के विकास सेठी इस समय दो शेयर में निवेश की सलाह दे रहे हैं, जिसमें irfc और दूसरा है टेक्सटाइल की कंपनी रूपा एंड कंपनी। तो इनमें संभावना पॉजिटिव बनी हुई है और काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली। टेक्निकल चार्ट कह रहे हैं कि इसमें तेज़ी बन सकती है। तो रूपा एंड कंपनी का आप देखें तो जो 277 के आसपास का टारगेट है, यह अंडर गारमेंट बनाने वाली एक लीडिंग कंपनी है। और आप देख सकते हो कि इन्होंने इसका 290 का टारगेट दिया है, 268 का स्टॉप लॉस आपको लगाना है। दूसरी तरफ अगर हम irfc की बात करें तो इसमें ये 77 के आसपास खरीदारी की सलाह है, जिसमें आप देख सकते हो कि आपको शॉर्ट टर्म टारगेट 82 का देखने को मिल सकता है, 73 के आसपास स्टॉप लॉस लगाना। तो 73 के स्टॉप लॉस के साथ इसमें निवेश की सलाह दी गई है। जो irfc के लिए जो सबसे बड़ा मील का पत्थर साबित होगा वो होगा इसका लार्ज कैप में शामिल हो जाना। तो एमएफआई की जो लिस्ट जारी होगी जनवरी में, उसमें IRFC प्रबल दावेदार है लार्ज कैप में जाने के लिए। तो IRFC लार्ज कैप में जाएगा, उसके बाद में यहाँ पे निवेश की सलाह और संभावना पॉजिटिव हो जाएगी। काफ़ी बड़े इन्वेस्टर जो सिर्फ लार्ज कैप में निवेश करते हैं उनका निवेश भी IRFC में आता हुआ दिखाई देगा। तो देख सकते हो कि जो association of mutual fund India की जो लिस्ट है वो जनवरी में यहाँ पे उसमें बदलाव होगा, जिसमें ये अभी ऑलरेडी मिड कैप कंपनी है, ये लार्ज कैप में जाएगी और फिर ऐसे में आने वाले समय इसमें शानदार रिटर्न की संभावना बनेगी। इसके अलावा भी कुछ और कंपनियाँ हैं जो यहाँ पे देखो कि IRFC के अलावा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और इंडियन ओवरसीज बैंक, यह भी दो PSU स्टॉक है जो लार्ज कैप में शामिल होंगे इस बार, जिससे आने वाले समय संभावना पॉजिटिव बनेगी और जियो फाइनेंशियल सर्विस के भी लार्ज कैप में शामिल होने की संभावना बनी हुई है। अब यहाँ पे अगर हम इसके बिजनेस की बात करें तो तेज़ी से बिजनेस बढ़ा। 2020 में जहाँ पे इनका रेवेन्यू 13.42 थाउजेंड करोड़ के आसपास था और प्रॉफिट 3.19 थाउजेंड करोड़ के आसपास हुआ था, जो 2023 में बढ़ के 23.993 थाउजेंड करोड़ तक पहुँच गया है इनका रेवेन्यू और 6.34 थाउजेंड करोड़ तक पहुँच गया है प्रॉफिट। तो लगातार हर साल रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों ही बढ़ रहा है, जो इशारा करके आने वाले स्टॉक आपको मालामाल कर देगा। तो मल्टी बैगर रिटर्न देने के लिए तैयार है, दाव लगाना चाहिए। अब चलते हैं हम रेल विकास निगम लिमिटेड की तरफ, यानी RVNL की तरफ। 171 पर स्टॉक है जहाँ पे 0.65% की तेजी देखने को मिल रही है। वैसे 15-16 महीने में स्टॉक ने बम्पर रिटर्न दिया। थर्टी रुपीज़ का जो स्टॉक था 15 जुलाई 2022 को वो 190 को क्रॉस कर दिया है और आप देखें तो एक बहुत ही बड़ा बम्पर रिटर्न दिया है। इस समय 171 के आसपास है, ऊपर के लेवल से इसमें कुछ करेक्शन भी आ चुका है। पिछले एक साल में ही 142% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया। सत्तर रुपये का स्टॉक इस समय 170 के ऊपर है। इसका रिजल्ट देखें तो बहुत ही बेहतर रहा है क्वार्टर टू का, आप ये देख ही सकते हो। रेवेन्यू 4.91 थाउजेंड करोड़ के आसपास, जहाँ पे 0.11% की ईयर ऑन बेसिस पे वृद्धि देखने को मिली। नेट इनकम 394 करोड़ के आसपास, जहाँ पे 3.42% की ईयर ऑन बेसिस पे शानदार वृद्धि देखने को मिली। डायलूटेड EPS 1.89 रहा, जहाँ पे 3.28% की ईयर ऑन बेसिस पे शानदार बढ़त देखने को मिली। और नेट प्रॉफिट मार्जिन 8.02% है, जहाँ पे 3.22% की ईयर ऑन बेसिस पे वृद्धि देखने को मिली। तो ओवरऑल आप देख सकते हो कि बहुत ही शानदार रिजल्ट है और लगातार फंडामेंटली कंपनी मजबूत बनी हुई है। इनकी ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है, आप ये देख ही सकते हो। कंपनी बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट करी है, मेट्रो के सारे प्रोजेक्ट है, चाहे अहमदाबाद मेट्रो हो, सूरत मेट्रो हो या मुंबई मेट्रो के हो, चेन्नई मेट्रो के सारे प्रोजेक्ट इनके पास है। इसके अलावा कंपनी वंदे भारत निर्माण कर रही है, वंदे भारत के लिए स्लीपर ट्रेन बना रही है और कंपनी के पास दूसरे इलेक्ट्रिफिकेशन के भी बहुत सारे प्रोजेक्ट है। ऐसे में स्टॉक आने वाले समय डेफिनेटली बहुत बड़ा रिटर्न आपको दे सकता है, यानी अगर इस लेवल पर खरीदारी करते हो तो आने वाले समय आपको ये मालामाल कर सकता है। अब चलते हैं हम उस स्टॉक की तरफ जो हमें बहुत ही शानदार बोनस देने जा रहा है। तो यहाँ पे हम बात करें हैं IFL इंटरप्राइजेस लिमिटेड की। 3.42 पर स्टॉक की प्राइस यहाँ पे लगभग 5% की गिरावट देखने को मिल रही है। वैसे छोटा पेनी स्टॉक बहुत बड़ा धमाका कर चुका है। IFL इंटरप्राइजेस की बात करें, कंपनी शेयर्स, स्टॉक और बॉन्ड्स में कामकाज करने वाली कंपनी है। इसके अलावा हैवी फैब्रिक्स के ऊपर भी कंपनी काम करती है।
अब कंपनी ने यहाँ पे बोनस कर का ऐलान कर दिया है। कंपनी वन टेन के रेशो में बोनस देने जा रही है। इसकी एक्स बोनस डेट है अठारह बारह दो हज़ार तेईस और रिकॉर्ड डेट भी अठारह बारह दो हज़ार तेईस है। तो अगर आप अठारह तारीख के पहले अगर आपके demate account में शेयर आ जाते हैं तो बिल्कुल आपको ये बोनस का फ़ायदा मिल सकता है। इससे पहले कंपनी ऑलरेडी इक्कीस चार दो हज़ार तेईस यानी अभी फ़िलहाल इसी साल दो हज़ार तेईस में देख सकते हो कि इन्होंने वन फोर के रेशो में बोनस दे दिया है, यानी आठ महीने पहले भी कंपनी बोनस दे चुकी है। इससे पहले इक्कीस नौ दो हज़ार बाईस यानी उससे पहले चार महीने पहले भी कंपनी बोनस दे चुकी है वन वन के रेशो में, यानी साल भर के अंदर ही देखें तो तीसरी बार अब कंपनी बोनस देने जा रही है, यानी ये लगातार बोनस देने वाली कंपनी है और ऐसे में इसमें दाव लगाया जा सकता है। और कंपनी का बिजनेस भी अच्छा है, कंपनी लगातार प्रॉफिट में बनी हुई है, तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है, खरीदारी आप कर सकते हैं। छोटा पेनी स्टॉक है, धमाका कर सकते हैं। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.